उतरप्रदेश के जौनपूर में उस वक्त हरकंप मज गया जब बीजेपी नेता प्रमोध यादफ की दिन दहाडे गोलियों से भून कर निर्मम हत्या कर दी गए भारतिय जंता पार्टी के किसान मोर्चा के जिला अध्यक्ष प्रमोध यादफ को बदमाशों ने गोली मारकर मौत के घाट उतार दिया है मिली जानकारी के मुताबिक अग्यात बदमाश वारदात को अंजाम देने के बाद अपनी बाईक छोड मौके से फरार हो गया दिन दहाडे गोलियों की अवाज सुनकर आसपास के इलाके में हरकंप मच गया सूचना पर पहुँची पुलिस ने मृतक बीजेपी नेता के शब को कबजी में लेकर पोस्माटम के लिए भेज दिया है और फरार बदमाशों की तलाश में जुट गई है इस संदर्ब में सोशल मीडिया साइट एक्सपर जॉनपूर पुलिस ने एक बयान जारी किया है उन्होंने कहा कि जल्दी इस घटना का खुलासा करेंगे अभी सूचना के हिसाब से तीन लोग इस मामले में शामिल है एस पी ने कहा कि जाँच जारी है हमारी टीमें वर्काउट कर रही है संदिग्दों की जानकारी प्राप्थ हुई है करारा के खुलधा प्रजाओं में यह इतना कि सूचना प्राप्थी थी को तब मुद यादव जिनको कुछ बदमाशन दोरा रूप करके कुछ कार्ड देने के बहाने बास्ति करने एक रुशिश की गई और उसे जिरा उनके साहर किया गया प्रमोद यादव ने साल दो हजार बारा में जेल गए धनंजे सिंग की पतनी जागरिती सिंग के खिलाफ जौनपूर की मलहनी सीट से विधान सभाद चुनाव लड़ा था बतादें सीट पर सपा पार्टी के टिकेट पर पारस नाथ ने जीत हांसिल की थी वहीं जागरिती सिंग दूसरे पाइदान पर रही थी बियर रिपोर्ट भारत एक्स्प्रेस यूपी टूसरे अा